जोते शास्त्र में कहा जाता है कि अंसान के जीवन पर उसके ग्रह नक्षत्रों की चाल का पहुत अधिक प्रभाव पड़ता है और इसका हर इंसान को अपने दैनिक जीवन पर इसका असर देखने को भी मिलता है वैसे तो शास्त्रों में कुछ बाते केवल आधार के रूप में लिख दी गई है लेकिन आपको बता दे ये बात परमसत्य है कि सफलता का एक मार्ग परिक्ष्रम है लेकिन हम अपने आजपास भी कई ऐसे लोगों को देखते ही होंगे जो महनत तो बहुत करते हैं लेकिन उसके पश्चाद भी उन्हें सफलता हासिल नहीं हो पाती और उनके लिए ये एक चिंता का विश्य होता है लेकिन अब आपको परिशान होने की ज़ुरत नहीं है जोतिश में कुछ ऐसे उपाय भी बताए गए है जिनकी मदद से इनसान की हर समस्या का समाधान हो सकता है इसके पीछे जोतिश के विद्वानों का मानना है कि ऐसा कुंडली के दोशों से संभव है कि आप महनत के बाद भी सफलता नहीं प्राप्त कर पाते इस तरह के दोश का समाधान भी कुंडली के आधार पर ही किया जाता है ऐसे में आज हम आपको कुंडली में होने वाले कुछ मुख्य दोश और इनके उपाय बताने वाले हैं बतादें आपको जिन लोगों की कुंडली में मंगल का दोश है उनका सामना कई तरह की परिशानियों से हो सकता है जिससे बचने के लिए आप अपने पलंग के नीचे कांसे के बर्तन में पानी भर कर रखें या फिर सोने चांदी या कुछ गहने रख दें अगर आपकी कुंडली में गुरू का दोश है तो आपके साथ सफलता का नाता नहीं रह सकता आपको हर काम में असफलता ही हाथ लगेगी जिसे दूर करने के लिए आप अपने सिर के नीचे यानि की तकिये के नीचे एक कपड़े में हल्दी की गांट बांध कर रख दें चंद्र दोश वाले कुंडली के लोग चांदी के बर्तन में पानी भर कर पलंग के नीचे रख दें जोतिश के ग्यादा यहां पर बताते हैं कि इन उपायों को अपनाने से आपके कुंडली के दोश खतम हो सकते हैं और फिर कभी सफलता आपसे दूर नहीं भाग सकते दोश मुक्त कुंडली के साथ अपने जीवन में नही नहीं खुशियों का आगमन होगा आपका और आपका जीवन फिर से खुशियों से भर जाएगा नेक्स टाइंस फ्रीचोल से आरतिक रिपोर्ट